दोस्तों, भारत के स्टार विकेट कीपर बल्लेबाज ऋषभ पंत को इंग्लैंड के खिलाफ चल रहे अंतिम टेस्ट मैच में उनके शानदार प्रदर्शन की बदौलत हर तरफ से प्रशंसा मिल रही है। ऋषभ पंत ने एक काउंटर अटैकिंग पारी खेला और पहली पारी में एक शानदार शतक दर्ज किया और बाद में उन्होंने दूसरी पारी में 50 से अधिक रनों की महत्वपूर्ण पारी खेली और दोनों पारियों में टॉप ऑर्डर के जल्दी आउट होने के बाद भारतीय टीम को मुश्किल से बाहर निकाला। पूरी cricket बिरादरी में अपनी निडर पारी के लिए युवा कीपर बल्लेबाज को बहुत वाहवाही मिल रही है। हालाँकि pakistan के एक पूर्व तेज गेंदबाज मोहम्मद आसिफ ने बल्ले से पंत की वीरता को बदनाम किया और कहा कि यह इंग्लैंड के तेज गेंदबाज की खराब रणनीति थी जिसने ऋषभ पंत को उस तरह से खेलने की अनुमति दी जैसे उसने किया। आसिफ को लगता है कि इंग्लैंड की रणनीति की वजह से ऋषभ पंत इस तरह से प्रदर्शन कर पाए। उन्होंने यह भी कहा कि पंत में तकनीकी खामियां हैं क्योंकि उनका बायां हाथ काम नहीं करता है। आसिफ ने बोला, यह पूरी तरह से इंग्लैंड के गेंदबाजों की गलती थी क्योंकि पंत ने कोई चमत्कार नहीं किया। पंत में तकनीकी खामियां हैं, उसका बायां हाथ काम नहीं करता है, लेकिन फिर भी वह शतक बनाने में सफल रहा क्योंकि उसके कमजोर क्षेत्रों में अंग्रेजी गेंदबाजों ने उसे गेंदबाजी नहीं की। उन्होंने आगे कहा, मैं व्यक्तियों का नाम नहीं लूंगा, लेकिन इंग्लैंड ने बहुत सारी गलतियां की हैं। जब जडेजा और पंत बल्लेबाजी कर रहे थे तब इंग्लैंड ने बाएं हाथ के स्पिनर को लेकर आए, जो उस समय गेंदबाजी करने के लिए आदर्श विकल्प नहीं था। उन्होंने कहा, मैं पंत के खिलाफ नहीं हूं, लेकिन विपक्ष के ऐसे फैसलों से आपको बड़ा स्कोर बनाने का मौका मिलता है। मैंने कुछ साल पहले कोहली की तकनीकी खराबी की ओर इशारा किया था, लेकिन लोगों ने मुझे गलत समझना शुरू कर दिया और आज देखिए, उन्होंने काफी समय से शतक नहीं बनाया है। मुझे कोहली को देखना पसंद है और वह भी मुझसे बड़े खिलाड़ी हैं, लेकिन तकनीकी रूप से उसे और अधिक मेहनत करने की आवश्यकता है। आसिफ ने निष्कर्ष निकाला। खैर, उनकी टिप्पणियों प्रशंसकों को कुछ खास अच्छा नहीं लगा, जो अब उन्हें ट्विटर पर बुरी तरह से TROLL कर रहे हैं। ये हैं ट्विटर यूजर्स के कुछ प्रतिक्रियाएं। और अगर वीडियो अच्छा लगा है तो इसे लाइक करना मत भूलिए और चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिए ताकि हम आपके लिए ऐसे ही और भी इंफॉर्मेटिव cricket वीडियोस ला सके। धन्यवाद।